जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक, अहमदाबाद से अगरतला तक, बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
चालू सप्ताह के दूसरे कारोबारी दिन शिकागो के सोयाबीन वायदा में तेजी आई है। कारोबारियों और विश्लेषकों का कहना है कि दक्षिण अमेरिका में जारी शुष्क मौसम के कारण औसत उत्पादकता में कमी आने की आशंका से दिन के 2/3 समय से कीमतें तेज ही बनी रहीं। गेहूं में मंदी आई है और मक्की वायदा नरम हुआ है। शिकागो बोर्ड ऑफ ट्रेड का सर्वाधिक सक्रिय सोयाबीन वायदा 0.10% बढ़कर $5.72 प्रति बुशल हो गया है। वहीं गेहूं वायदा 0.80% मंदा होकर $7.92 प्रति बुशल के स्तर पर आ गया है। मक्की वायदा $6.54 पर 0.30% घट गया है। वहीं ब्राजील के किसानों ने बीते सप्ताहांत तक कुल संभावित बुआई की तुलना में सोयाबीन की 24% कटाई कर ली है। अमेरिकी कृषि विभाग द्वारा मजबूत निर्यात जांच होने की घोषणाएं किए जाने के बाद सोयाबीन और मक्की की कीमतों को समर्थन मिला है। कृषि विभाग के अनुसार 10 फरवरी को समाप्त हुए सप्ताह के दौरान अमेरिकी निर्यातकों ने 11.50 लाख टन सोयाबीन की शिपमेंट की है, जो कि एक सप्ताह पूर्व की तुलना में 6.90% नीची है। हालांकि नवीनतम शिपमेंट विशेषज्ञों की उम्मीद के अनुरूप है। आलोच्य सप्ताह के दौरान मक्की की 14.60 लाख टन निर्यात जांच हुई है, जो कि एक सप्ताह पूर्व की अपेक्षा में 36.60% ऊंची है, लेकिन यह कारोबारियों के अनुमानों से ऊंची है। रूस यूक्रेन के बीच चल रहे तनाव के कारण गेहूं और मक्की बाजारों की मंदी सीमित दायरे में ही बनी रही। हालांकि राजनीतिक वार्ताओं के कारण काला सागर क्षेत्र में निर्यात बाधित होने की संभावित चिंताओं में कुछ कमी आई है। Bureau report, Market Times TV.
देश के हर छोटे बड़े दुकानदार, स्टोर मालिक को बिग ब्लिस देता है खुशियों के वो पल जिनका हक है आपको। बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।